Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज का वीडियो ना बहुत धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि आज हम ना बहुत तगड़ा कंपटीशन कराने वाले हैं यूनिकॉर्न वर्सेस डोरेमोन के बीच में, और दोनों की स्टेशनरी टॉयज ना बहुत लाजवाब होती है और सभी की फेवरेट होती है। तो गाइज मेरा एक आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ना पूरा देखना और कमेंट में ना एंड में आप लोग बताना कि यूनिकॉर्न विनर हुआ या फिर डोरेमोन विनर हुआ। ये चीज ना आप लोग बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। तो गाइज शुरू कर देते हैं, दोनों के बीच में कंपटीशन देखते हैं कौन विनर होता है। सबसे पहले गाइस मैं दिखाने वाला हूं, हमारे पास है देखो यूनिकॉर्न का एक बहुत ही जंबो साइज का pencilcase. देखो इसका, इसकी मोटाई देखो और ये देखो कितना ज्यादा बड़ा है। और यहां पर देखो कितने सारे यूनिकॉर्न बने हुए हैं, इसके ऊपर टोटल सिक्स यूनिकॉर्न बने हुए हैं। और देखो यहां पर एक हैंडल है जिसको आप पकड़ के चल भी सकते हो। और सबसे बड़ी बात ना, ये पासवर्ड वाला pencil box है, इसके अंदर पासवर्ड के बिना ना इसको कोई नहीं खोल सकता। अभी फिलहाल हमने इसका पासवर्ड ट्रिपल जीरो रखा हुआ है, तो हम इसको जैसे ही खोलेंगे ये खुल जाएगा। देखो आपने देखा कैसे हमारे जिप अनलॉक हो गए। तो अब हम इसको ओपन करेंगे और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या स्पेस देखने के लिए मिलता है। तो यहां से इसको ओपन करने के बाद आप देखेंगे यहां पर एक नेट का स्पेस मिल रहा है, यहां पर आप छोटी मोटी चीजें रख सकते हो और यहां पर से जिप ओपन करके भी इसके अंदर बाकी की स्टेशनरी आइटम आप आराम से रख सकते हो। यहां पर एक मैनुअल है जो कि चाइनीज लैंग्वेज में और इंग्लिश लैंग्वेज में दोनों में लिखा हुआ है, तो हमारे ये काम का नहीं है फिलहाल। यहां पर पेन पेंसिल होल्डर मिलता है, यहां पर बहुत सारी पेन पेंसिल आप लगा सकते हो अपनी पसंद की। और यहां पर देखो कितना गहरा और कितना बड़ा स्पेस मिला है इसके अंदर, तो गाइस दुनिया भर का सामान आपका इजीली आ जाएगा। तो कैसा लगा आपको हमारा ये पासवर्ड वाला, पासवर्ड लॉक वाला यूनिकॉर्न का pencilcase, कमेंट में जरूर बताना। और यहां पर गाइस हमारे पास एक यूनिक, अ, डोरेमोन का है जो कि बहुत ही जबरदस्त है, एक Jumbo pencil box. और इसका साइज देखो कितना ज्यादा ह्यूज है। और यहां पर भी डोरेमोन है, यहां पर भी डोरेमोन है। और इसकी खासियत यह है कि इसके अंदर हमें कैलकुलेटर मिल जाता है। यहां से ऑन का बटन दबाते ही कैलकुलेटर हमारा ऑन हो जाता है। यहां पर कैलकुलेशन वगैरह आप जो मर्जी कर सकते हैं बहुत ही आराम से। ऑफ का बटन है, कैलकुलेटर ऑफ भी हो जाता है। यहां पर चार बटन है, एक दो तीन चार, इनको दबाते हैं। पहला बटन दबाते ही देखो यहां से sharpner बाहर आ जाता है, यहां से पेंसिल डाल के शार्प कर सकते हो। ये वाला बटन दबाते ही यहां से इरेजर वगैरह रखने का स्पेस निकल के आता है। ये दोनों बटन दबाते ही यहां पर एक ऐसा स्पेस आता है जहां पर अपने पांच दस रुपए के कॉइन, नोट वगैरह या फिर छोटी मोटी पर्चियां वगैरह आप छुपा सकते हो बहुत ही आराम से। अब इनको बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद देखो मैं क्या दिखाता हूं आपको। इसको ओपन करोगे ना, यहां पर एक बटन है, इसको दबाओगे तो यहां से भी एक और सीक्रेट स्पेस बाहर आ जाता है। यहां पर अपने क्रेयॉन वगैरह और कलर पेंसिल्स वगैरह आप रख सकते हो। इसको भी बंद कर देते हैं। अब यहां पर एक बटन है, इसको स्लाइड करोगे ना, यहां से एक और सीक्रेट स्पेस ओपन हो जाता है। इसके अंदर भी चीजें छुपा के रख सकते हो। यहां पर पेन पेंसिल होल्डर मिल जाता है और यहां पर कलर पेंसिल होल्डर मिल जाता है, या फिर छोटी पेंसिल इसके अंदर आप लगा सकते हो। कितना जबरदस्त है ना। और इतना ही नहीं, इसके पीछे भी आपको बहुत बड़ा स्पेस स्टेशनरी आइटम रखने के लिए मिल जाता है। यहां पर भी रख सकते हो और यहाँ पर नेम और क्लास लिख सकते हो। कितना जबरदस्त है ना Doraemon का Jumbo pencil box, बहुत लाजवाब है। और अब गाइस हमारे पास देखो क्या है, एक यूनिकॉर्न का pencil box. देखो कितना जबरदस्त है, इसके अंदर भी कुछ मल्टी फंक्शनल pencil box है, तो इसके अंदर भी कुछ बटन दिए गए हैं। यहाँ पर देखो कंपास है डायरेक्शन देखने के लिए, यहाँ पर यूनिकॉर्न है, यूनिकॉर्न के ऊपर रैबिट बैठा हुआ है, प्रिंसेस लिखा हुआ है, प्रिंसेस यूनिकॉर्न है गाइस ये। और यहाँ पर देखो एक बटन है, इसको दबाते हैं क्योंकि ये मल्टी फंक्शनल pencil box है तो इसके अंदर बहुत सारे बटन है, तो इसको दबाते हैं। यहाँ से पेंसिल शार्प करने के लिए दो होल मिल जाते हैं और यहां से आप बाद में डस्ट निकाल सकते हो इस तरीके से ओपन करके। चलिए इसको बंद कर देते हैं। अब यहां पर तीन बटन है, इनको दबाते हैं। पहला बटन दबाते हैं तो देखो यहां से पेंसिल रखने के लिए स्पेस ओपन हो जाता है। ये देखो यहां से ना आप ना बहुत सारी पेंसिल वगैरह इसके अंदर आराम से रख सकते हो और आप ना ये वाला एरिया ना ऐसे ओपन करके भी यूज कर सकते हो। देखो आप चाहो तो इसको जैसे बंद कर दो, ऐसे ओपन करके यूज कर लो, या फिर अगर आपको शॉर्टकट चाहिए तो ये बटन दबाओ तो आपका पेंसिल स्पेस अपने आप जो है बाहर आ जाता है। कितना लाजवाब है ना गाइस। अगला बटन दबा के देखते हैं तो ये देखो अगला बटन दबाते हैं यहां से देखो थर्मोमीटर बाहर आ जाता है। यहां पर आप टेम्परेचर वगैरह देख सकते हो बहुत आराम से। तीसरा बटन दबाते हैं, यहां से इरेजर रखने का स्पेस बाहर आ जाता है, इसको भी बंद कर देते हैं। और देखो अब यहां से ओपन करेंगे तो यहां से तो मैंने आपको दिखाई दिया था पेन पेंसिल होल्डर मिल जाता है। यहां पर आप एक दो तीन चार पांच पेंसिल होल्ड कर सकते हो। यहां पर शेड्यूल स्लिप मिल जाती है, यहां पर मंडे टू सैटरडे का शेड्यूल आप लिख सकते हो। और इसको पीछे से ओपन करोगे तो यहां पर भी स्टेशनरी रखने का बहुत बड़ा स्पेस मिलता है और यहां पर नेम और क्लास लिख सकते हो। देखो यहां पर लिखा है pencilcase. तो कैसा लगा आपका ये यूनिकॉर्न का multi functional pencilcase, comment में जरूर बताना। इधर गाइस हमारे पास Doraemon का जंप रोप है। देखो कितना बढ़िया लग रहा है ना गाइस जो Doraemon का जंप रोप। तो इसको ओपन करते हैं और यहां से इसको निकाल लेते हैं। वाओ कितना प्यारा ब्लू कलर है Doraemon के जंप रोप का। देखो यहाँ ना आप गाइस इससे ना जंप वगैरह कर सकते हो, रस्सा कूदना जिसको बोलते हैं ना वो आप कह सकते हो इसको। तो इस तरीके से आप ना इसको यहां से खोल के बाद में जंपिंग कर सकते हो। कितना मजा आता है ना जंप करने में। आप एक बार में कितने जंप रोप से जंप कर लेते हो जल्दी से कमेंट में बताओ। मैं तो हंड्रेड कर लेता हूं, आप कितने कर लेते हो जल्दी से बता दो। अब गाइस मैं आपको दिखाने वाला हूं एक बहुत ही यूनिक चीज। हमारे पास देखो आइसक्रीम शेप में यूनिकॉर्न का एक इरेजर है। ये देखो एकदम आइसक्रीम की तरह ना ये पूरा रबर का है। इससे ना आप पेंसिल से लिखा हुआ आराम से इरेज कर सकते हो। और इसके ऊपर एक येलो कलर का छोटा सा हॉर्न भी दिया गया है, जैसे यूनिकॉर्न का होता है। कितना क्यूट है ना गाइस हमारा ये यूनिकॉर्न का इरेजर, बहुत ही ज्यादा प्यारा है। इधर गाइस हमारे पास देखो क्या है, Doraemon का एक फ्लाइंग टॉय। ये देखो, और आपने देखा है ना Doraemon कैसे उड़ता है कार्टून में अपने, और वो उसके अपने सिर पे पंखा लगाता है और उड़ के कहीं भी चला जाता है। तो वैसे ही हमारे पास एक Doraemon का फ्लाइंग टॉय है। देखो इसके ऊपर व्हाइट कलर के चार प्रोपेलर लगे हुए हैं, यानी कि पंखड़े लगी हुई हैं, और ये चार्ज भी हो जाता है। यहां से इसके साथ चार्जिंग केबल मिलती है, आप फोन के चार्जर में लगा के चार्ज कर सकते हो। यहां है ऑन ऑफ का बटन, ऑन करते ही ये चलने लगता है। तो इसको उड़ा के देखते हैं उड़ता है कि नहीं, फिर इसको रूम में भी उड़ा के दिखाऊंगा। तो ऑन कर लिया गाइस हमने, और ये देखो ये उड़ने लगा गाइस, और देखो गाइस ये फ्रेम से बाहर भाग जाता है। ये देखो किस तरीके से भाग रहा है, इसको पकड़ के लाना पड़ता है गाइस, ये बहुत ही जबरदस्त उड़ता है। इसको ना थोड़ा रूम में भी उड़ा के देखते हैं ये कैसा उड़ता है। तो इसको हमने ना ओपन रूम में ले आए हैं और इसको ना उड़ा के देखते हैं। तो ऑन कर लेते हैं यहाँ से, और ऑन हो चुका है, देखते हैं उड़ता है कि नहीं। तो ये देखो गाइस कितना बढ़िया ये उड़ रहा है यहाँ पर। ये देखो गाइस, ये देखो, ये देखो गाइस कितना शानदार उड़ रहा है और क्या ही गजब का साउंड आ रहा है इसके अंदर। देखो देखो गाइस ये इधर उधर भागे जा रहा है गाइस, इसको संभालना मुश्किल हो गया है। ये देखो ये कहीं टकरा ना जाए ना, मुझे डर लग रहा है। देखो कितना सही उड़ रहा है ना गाइस ये। वाओ, ये हो गया बंद। तो कैसा लगा आपको डोरेमोन, जल्दी से कमेंट में बताओ। गाइस कितना मजा आया ना डोरेमोन को उड़ाने में, मुझे तो बहुत मजा आया। अगर मुझे उड़ाने में मजा आया तो आप लोगों को देखने में भी बहुत ज्यादा मजा आया ही होगा। तो कैसा लगा आपको डोरेमोन का फ्लाइंग टॉय कमेंट में बताओ। और मैं आपको बता दूं, इसको ना एक घंटा लगातार चार्ज करने के बाद ना आप सिर्फ 10 मिनट तक इसको उड़ा सकते हो। 10 मिनट उड़ने के बाद ना इसकी बैटरी पूरी डाउन हो जाती है, फिर इसको दोबारा से चार्ज करना पड़ता है। तो लेकिन चार्ज भी ये ठीक ठाक हो जाता है और काफी अच्छी क्वालिटी का है, तो जल्दी खराब भी नहीं होता है। इधर गाइस हमारे पास देखो क्या है, डो एक यूनिकॉर्न का एक बहुत ही बढ़िया एक आप फिगर कह सकते हो। और मैं आपको बता दूं ये एक यूनिकॉर्न का sharpner है, इससे ना आप पेंसिल शार्प कर सकते हो। वो कैसे मैं आपको दिखाता हूं। यहां पर देखो इसकी नोज में एक होल है, यहां से पेंसिल डाल के हम शार्प करेंगे। पेंसिल यहां से डालेंगे, फिर हैंडल घुमाएंगे गोल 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 गोल, और पेंसिल शार्प होने लगेगी। और सारा डस्ट कहां जाएगा वो मैं आपको पेंसिल शार्प करने के बाद बताऊंगा। पहले हम इससे एक पेंसिल शार्प करते हैं। तो एक पेंसिल है हमारे पास, ये देखो इसको हम तोड़ लेते हैं और देखते हैं। ये देखो टूट चुकी है, हमने तोड़ लिया इसको। अब हम इसको शार्प करके दिखाएंगे आपको। तो इसके नोज के अंदर हम पेंसिल को पूरा डाल देते हैं, हमने डाल दिया, देखो कितना फनी लग रहा है। तो लो अब हैंडल को घुमाते हैं। अब हमारी पेंसिल जो है अंदर ही अंदर शार्प हो रही है दोस्तों, और कुछ ही सेकंड्स के अंदर ना पेंसिल शार्प हो भी जाती है। और मुझे लग रहा है पेंसिल शार्प हो चुकी है, निकाल कर देखते हैं। तो ये देखो कितनी जबरदस्त तरीके से इसने हमारी पेंसिल को शार्प कर दिया है। वाह। अब आप सोच रहे होंगे डस्ट तो बिल्कुल भी नहीं गिरा कहीं पर भी, कहां गया सारा डस्ट, कहां गया सारा कचरा। तो गाइस सारा कचरा ना इसके अंदर ही स्टोर हो जाता है। देखो यहां पर, यहां पर देखो इस ढक्कन को ओपन करेंगे ना हम, ये देखो ये ओपन घुमा के ओपन करेंगे तो सारा कचरा देखो मेरे हाथ में ही यहां पर आ गया, आ गया ना दोस्तों। तो कितना अच्छा है ना गाइस यूनिकॉर्न का sharpner, आप आराम से यूज करो, आपका रूम, आपका स्टडी रूम वगैरह, क्लास रूम, स्कूल वगैरह गंदा भी नहीं होगा। आप बाद में इसको ले जाके डस्टबिन में खाली कर सकते हो। कितना क्यूट है ना डोरेमोन का ये हमारा sharpner, बहुत ही प्यारा है। और सेम ऐसा ही हमारे पास एक और चीज है, हमारे पास देखो क्या है, हमारे पास है डोरेमोन का sharpner, वो भी पिंक कलर का। देखो ये ना गर्ल्स को स्पेशली बहुत पसंद आएगा। और मैं ना इसमें भी आपको पेंसिल शार्प करके दिखाता हूं, इसका भी पेंसिल शार्प करने का तरीका काफी अलग है। देखो यहां पर होल है, यहां पर हमें पेंसिल डालनी पड़ती है। देखो अब हमें ना इस पेंसिल को फिर से तोड़ना पड़ेगा, हमने इस पेंसिल को फिर से तोड़ दिया है। देखो अब हम इसको फिर से शार्प करेंगे, इसके नोज के अंदर डालेंगे पूरी पेंसिल। तो ये देखो पूरा पेंसिल डाल दिया हमने। अब हैंडल को घुमाएंगे। अब इसका कचरा कहां स्टोर होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों।
और ये देखो हमारी ये पेंसिल भी शार्प होनी शुरू हो चुकी है। देखो गाइस कैसी आवाज आ रही है ना, हमारी पेंसिल अंदर ही अंदर शार्प हो रही है। और देखो ये देखो कुछ ही पल में हमारी पेंसिल शार्प हो जाएगी। फिर मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा कि हमारी पेंसिल कैसे शार्प हुई है। मुझे लगता है हमारी पेंसिल शार्प हो चुकी है, निकाल कर देखते हैं। और भाई साहब कितनी पॉइंटी, कितनी शार्प इसने हमारी पेंसिल को शार्प कर दिया है। देखो कितनी एकदम नुकीली लग रही है ना पेंसिल, बहुत ही बढ़िया तरीके से शार्प कर दिया है। और इसका डस्ट भी नहीं गिरा है क्योंकि इसका डस्ट भी इसी के अंदर कलेक्ट हो जाता है। यहां पर देखो एक कैप है, इसको घुमा के निकालेंगे, सारा कचरा इसके अंदर निकल जाएगा। देखो कितना सारा डस्ट है, क्योंकि हमने पहले भी इससे शार्प किया ना, इसकी वजह से इसके अंदर बहुत ज्यादा ही डस्ट कलेक्ट हो चुका है। चलिए इस डस्ट को साइड में रख देते हैं। और देखो कितना बढ़िया है ना। अब इसका कैप हम वापस से लगा देंगे कुछ इस तरीके से। देखो गाइस ये देखो इसका कैप हमने फिर से लगा दिया है। और देखो कितना क्यूट लग रहा है डोरेमोन हमारा sharpner. और दोनों को हम एक साथ रखने रखेंगे। देखो अब आप मुझे कमेंट में बताओ कि डोरेमोन का sharpner अच्छा है या फिर यूनिकॉर्न का अच्छा है, जल्दी से बताओ। दोनों ही कमाल धमाल है एकदम। चलिए इनको रख देते हैं इधर। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं, हमारे पास है यूनिकॉर्न का एक बहुत ही प्यारा मल्टी कलर पेन, और ये एक सॉफ्ट फर वाला पेन है जो कि गर्ल्स को स्पेशली बहुत पसंद आएगा। ये देखो इसके ऊपर ना कितना मुलायम सॉफ्ट फर लगा हुआ है। देखो वाओ कितना सॉफ्ट है, मल्टी कलर है गाइस, एकदम रेनबो। देखो यहाँ पर यूनिकॉर्न दिया गया, यूनिकॉर्न हॉर्न देखो कितना मल्टी कलर हॉर्न है यहाँ पे। देखो कितने सारे कलर है यहाँ पर, blue, red, orange, green, purple, black, और ये सारे कलर काम करते हैं। जब आप इसको पकड़ के काम करोगे ना तो आपको बहुत अच्छा फील होगा, क्योंकि ये देखने में बहुत ही ज्यादा मुलायम है और टच करने में भी बहुत मुलायम है। चलो इस पेन को ना चलाकर भी देख लेते हैं। तो यहां पर देखो हम ऑरेंज कलर चलाते हैं, पहले ऑरेंज को नीचे कर देते हैं, चलाते हैं। तो देखो ऑरेंज भी काम कर रहा है। अब हम चला लेते हैं ग्रीन, तो ग्रीन भी काम कर रहा है। हम चला लेते हैं पर्पल, पर्पल भी काफी सही काम कर रहा है। अब हम ब्लैक चला लेते हैं, ब्लैक भी काम कर रहा है। सारी ही इंक इस पेन की बहुत ही इजीली काम करती है। कितना प्यारा है ना गाइस ये पेन यूनिकॉर्न का। अब हमारे पास देखो, हमारे पास है डोरेमोन का पेन। डोरेमोन का पेन भी हम चला के देखेंगे, क्योंकि कंपटीशन तो दोनों के बीच हो रहा है ना। देखते हैं कौन सा बेहतर चलता है, आप ही लोग बताना। ये है डोरेमोन, यहाँ पर भी बहुत सारी इंक दी गई है। यहाँ पर डोरेमोन लिखा हुआ है, यहाँ पर देखो डोरेमोन बना हुआ है, यहाँ पर भी डोरेमोन बना हुआ है। अब इस पेन को चलाते हैं, देखते हैं दोनों में से कौन विनर होगा। तो इसके देखो, इसमें हम चलाते हैं रेड कलर, तो इसका रेड भी काम कर रहा है। ग्रीन चलाते हैं, इसका भी ग्रीन काम कर रहा है। ऑरेंज देखते हैं, ऑरेंज भी चल रहा है काफी अच्छा। ब्लैक देखते हैं, ब्लैक भी काफी अच्छा चल रहा है। इसके भी सारे ही कलर बहुत ही अच्छे काम कर रहे हैं। अब आप लोग जल्दी से कमेंट में बताओ कि डोरेमोन का पेन विनर है या फिर यूनिकॉर्न का पेन विनर है। काफी क्यूट पेन है ना गाइस, दोनों ही मुझे पता है, दोनों ही पसंद आ रहे हैं आपको, मुझे पता है, जरूर से मुझे पता है आपको दोनों ही पसंद आ रहे हैं। और अब मैं दिखाने वाला हूं, हमारे पास है यूनिकॉर्न का एक Jumbo pencil box. ये देखो कितने ह्यूज साइज का pencil box है और इसके कलर कॉम्बिनेशन तो बहुत अच्छे हैं, पिंक, पर्पल, व्हाइट तीनों कॉम्बिनेशन इसके अंदर भर भर के दिए गए हैं। कितना क्यूट कॉम्बिनेशन है ना गाइज। यहां पर भी यूनिकॉर्न है। चलिए इसको चलाते हैं। सबसे पहले देखो यहां पर चार बटन है, एक दो तीन चार, इनको दबाते हैं, ये दबाते हैं ये ओपन हो गया। यहां से sharpner मिलता है आपको, सारा डस्ट यहां कलेक्ट हो जाएगा। और ये दबाते हैं, यहां से गाइस eraser sharpner रखने का स्पेस ओपन हो जाता है। और ये बटन दबाते ही अपने आप ही देखो ये खुल चुका था, इसको खुला रहने देते हैं। और ये वाला खोलते हैं, यहां पर भी आप चीजें रख सकते हो। इसके अंदर कॉइन वगैरह, पांच दस रुपए के नोट, पचास रुपए का नोट भी फोल्ड करके आराम से आप इसके अंदर रख सकते हो। और देखो चलो इसको बंद कर देते हैं, ये इजीली स्लाइड करने से बंद भी हो जाता है। इसको यहां से ओपन करते हैं, यहां पर एक बटन है, इसको स्लाइड करेंगे, यहां से भी देखो एक सीक्रेट स्पेस ओपन हो जाता है। इसके नीचे भी छोटी मोटी चीजें आप रख सकते हो। अब यहां पर एक बटन है, इसको दबाएंगे तो ये देखो यहां पर आपको ना कलर पेन वगैरह रखने के लिए एक स्पेस ओपन हो जाता है। ये ओपन नहीं हो रहा है गाइस, ये देखो ओपन हो गया। तो यहां पर अपने कलर पेन वगैरह या फिर और भी चीजें आप आराम से यहां पर रख सकते हो। तो इसको भी बंद कर देते हैं। यहां पर आपको क्रेयॉन होल्डर मिल जाता है, कलर पेंसिल होल्डर मिल जाता है और यहां पर पेन पेंसिल होल्डर मिल जाता है। तो यहां पर पीछे देखोगे, पीछे भी आपको बहुत बड़ा स्पेस देखने के लिए मिलेगा। ये देखो कितना जंबो ह्यूज स्पेस है यहां पर। और यहां पर नेम और क्लास लिखने का स्पेस भी मिल जाता है। कितना मस्त है ना, एकदम बुक के साइज का है। देखो कितना जबरदस्त है ना गाइस, यूनिकॉर्न का Jumbo pencil box. इधर गाइस हमारे पास देखो एक धमाकेदार चीज है, आपको देख के मजा आ जाएगा। ये देखो हमारे पास है डोरेमोन का पिगी बैंक। ये देखो यानी कि एक इलेक्ट्रिक गुल्लक, इलेक्ट्रिक पिगी बैंक है गाइस। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, हमने यहां पर तीन डबल ए साइज की बैटरीज लगा रखी हैं। देखो आपको दिख भी रहा होगा, यहां लिखा है three X double A L R six. यहां पर देखो बैटरी का नाम लिखा फोर पॉइंट फाइव वोल्ट, इसके अंदर क्या क्या बैटरी सपोर्ट करती है वो सब यहां लिखा है। तो तीन डबल ए साइज की बैटरीज हमने लगा ली है यहां पर। और देखो यहां से आप कॉइन डाल सकते हो और यहां से नोट डाल सकते हो। और सबसे बड़ी बात है ना, ये नोटों वग-, नोट वगैरह अपने आप ही खींच लेता है। जी हाँ, ये अपने आप खींच लेता है। फिर बाद में ना आप यहां से अनलॉक करके खोल सकते हो, लेकिन इसको ओपन करने के लिए ना आपको password डालना होता है। इसका password भी मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। देखो यहां पर कितने सारे डोरेमोन बने हुए हैं ना, बड़े क्यूट क्यूट। तो अब मैं सबसे पहले इसके अंदर आपको कुछ कॉइन डाल के दिखाता हूं, फिर मैं आपको नोट डाल के दिखाऊंगा, फिर इनको वापस बाहर भी निकाल के दिखाऊंगा। तो ये देखो गाइस, सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ कॉइन डाल देते हैं। देखो कॉइन भी इसके अंदर चले गए हमारे, चले गए ना गाइस। देखो कॉइन इसके अंदर। अब हम यहां से डाल लेते हैं कुछ नोट। ये देखना नोट अपने आप खींचेगा। यहां पर हमारे पास कुछ दो हजार रुपए के नकली नोट है खेलने वाले, तो यहां से देखो हम डालते हैं इसके अंदर। तो सबसे पहले गाइस यहां से देखो जैसे ही डालेंगे ना, ये देखो अपने आप ही खींच लेते हैं। देखो खींच लेना गाइस हमने अब नोट। देखो अब मैं फिर से डालूंगा, देखो ना फिर खुद ही खींच लेगा गाइस। ये देखना, देखो ये देखो खुद ही खींच लिया गाइस इसने इस बार भी नोट को। फिर से डालते हैं, हमारे पास टोटल चार नोट है, चारों को डालते हैं। तो ये देखो अपने आप खींच लिया इसने। अब ये एक और डालते हैं, हम थोड़ा पकड़ के किसे कोशिश करेंगे रोक सकता है क्या। ये देखो गाइस मैं खींच रहा हूं, ये वापस से अंदर खींच लेता है। देखो फिर से इसने अपना खींच लिया नोट को, खींच लेना गाइस। आप देखो आपको आवाज सुनाई दे रही है, इसके अंदर हमारे नोट और हमारे सब कुछ कलेक्ट हो गया। अब हम इसको ओपन कैसे करेंगे, हम डालेंगे इसका, हम इसको ओपन करेंगे, ओपन नहीं हो रहा, देखो ओपन का एरो बना हुआ है, ओपन नहीं हो रहा। ओपन कैसे करेंगे, हमने इसका password रखा है फोर टाइम जीरो, तो one two three four, four time zero दबा दिया और ये देखो हमारा पिगी बैंक ओपन हो गया। और देखो इसके अंदर हमने चार नोट डाले थे, तो चारों नोट भी है यहाँ पर, और जो हमने कॉइन डाले थे वो भी है यहाँ पर। कितने आराम से इसमें स्टोर हो गए ना। हम इसको बंद कर देते हैं। अब इसको हम तभी खोल पाएंगे, हम दोबारा इसका पिन डालेंगे, और आप ना इसका पिन चेंज भी कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको हमारा Doraemon का जंबो साइज का इलेक्ट्रिक पिगी बैंक, कमेंट में जरूर बताना, मुझे तो बहुत पसंद है। यहां पर गाइस हमारे पास देखो डोर एक यूनिकॉर्न का बहुत ही प्यारा पेंसिल पाउच है। ये देखो इसके अंदर बहुत सारी थर्माकोल की गोलियां भरी हुई हैं प्यारी प्यारी। यहां पर यूनिकॉर्न का, यूनिकॉर्न का सींग भी है, यहां पर भी यूनिकॉर्न है। यहां पर एक जिप है, अ, राउंड शेप की, तो इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है हमें। तो इसको ओपन करते ही ये देखो कितना ह्यूज साइज आपको का, का स्पेस आपको मिल जाता है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें आ जाएंगी और उसको पीछे से भी खोल के आप यहां पर भी कुछ ना कुछ रख सकते हो। कितना प्यारा है ना गाइस यूनिकॉर्न का ये पाउच, बहुत ही जबरदस्त है। इधर गाइस Doraemon का हमारे पास देखो क्या है, एक बॉल है, स्क्वीशी बॉल। ये देखो इसको जैसे भी आप दबाओगे ना ये वहीं से अपनी शेप बदलेगा। उसके अंदर बहुत ही कलरफुल लाइट भी ब्लिंक होती है, देखो आपको दिख रही होगी, ये रही इसकी लाइट। ये देखो कितनी प्यारी है ना, बहुत ही प्यारा है। इसको ऐसे पकड़ के आप खेल भी सकते हो, काफी जबरदस्त है। इधर गाइस हमारे पास एक यूनिकॉर्न का बहुत ही प्यारा टॉय है, जिससे आप, जिसके अंदर ना आप डिजाइन वगैरह देख सकते हो। आप यहां से इसके अंदर देखोगे ना और इसको गोल गोल घुमाओगे तो आप देखोगे इसके अंदर ना शेप्स चेंज होती हैं। गाइस देखो इसके अंदर आपको बहुत सारे मोती मोती सितारे दिख रहे होंगे, इनसे ना आप इसको मूव करके इसके अंदर शेप्स वगैरह चेंज कर सकते हो। देखो जैसे मैं घुमा रहा हूं तो आपको इसकी शेप्स चेंज होती हुई दिख रही होगी। देखो अलग अलग शेप्स बन रही होंगी ना, दिख रही है आपको। अगर आप आंखों के सामने लगा के इसको देखोगे ना तो आपको ज्यादा क्लियर कट नजर आएगा। अभी आपको ऐसे ही नजर आ रहा होगा। काफी बढ़िया चीज है, काफी यूनिक चीज है। इधर गाइस हमारे पास देखो Doraemon की एक कार है, बहुत ही बढ़िया। ये कार के अंदर बैठा हुआ है Doraemon, देखो एक आंख मार रहा है और जब ये चलता है ना तो इसकी गर्दन ऐसे ऐसे हिलती है। देखो मैं चला के दिखाता हूं, ये देखो गाइस जब ये चलता है तो Doraemon की गर्दन कैसे हिलती है, कितना सही लग रहा है ना गाइस। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है ना गाइस, Doraemon गर्दन हिलाता हुआ बहुत ही मस्त लग रहा है। इधर गाइस हमारे पास यूनिकॉर्न का एक बहुत ही प्यारा sharpner है। ये देखो यूनिकॉर्न का बना हुआ है, इसके अंदर थर्माकोल की गोलियां भरी हुई है। आप यहां से पेंसिल डाल के शार्प करो, बाद में आप ऐसे ओपन करके सारा का सारा डस्ट निकाल कर फेंक सकते हो बड़े आराम से। कितना क्यूट sharpner है ना। इधर हमारे पास Doraemon का sharpner है, देखो कितना बड़ा लग रहा है। और यहां से पेंसिल डाल के शार्प करो, बाद में ऐसे ओपन करके सारा डस्ट निकाल के फेंक सकते हो आप। कितना क्यूट है ना गाइस ये भी। और इधर गाइस हमारे पास यूनिकॉर्न का एक इरेजर है, देखो कितना प्यारा लग रहा है देखने में यूनिकॉर्न का इरेजर। इसका यूनिकॉर्न भी एक हॉर्न भी यहां पर दिया गया है। और इधर गाइस हमारे पास देखो क्या है, हमारे पास है एक Doraemon का एक कैप्सूल वाला पेन। यहां से ओपन करो, ऐसे झटका मारो, पेन बाहर आ जाता है देखो। और पेन को आप यूज करने के बाद वापस से कैप्सूल के अंदर बंद करके रख सकते हो और इसको पॉकेट में लेके कहीं पर भी जा सकते हो। इधर गाइस हमारे पास यूनिकॉर्न का एक और मल्टी कलर पेन है और यहाँ पर एक Doraemon का एक और मल्टी कलर पेन है। देखो अभी मैंने आपको यूज करके भी दिखाए थे ना, ये दूसरे वाले हैं, इससे पहले मैंने आपको दूसरे दिखाए थे। ये देखो कितने बढ़िया लग रहे हैं ना देखने में। इधर यूनिकॉर्न प्रिंटेड है, इधर Doraemon प्रिंटेड है और देखो ऊपर भी Doraemon और यूनिकॉर्न है। दोनों में आज तगड़ा कंपटीशन चल रहा है ना, तो दोनों बहुत हंस रहे हैं। चलो बढ़िया है। इधर गाइस हमारे पास यूनिकॉर्न का बहुत प्यारा एक ज्वेलरी सेट है। यहाँ पर Doraemon की माला है हमारे पास, Doraemon के कान के इयरिंग्स है, Doraemon का ब्रेसलेट है और ये स्पेशली मैं गर्ल्स के लिए लेकर आया हूँ, गर्ल्स को दिखाने के लिए। तो कैसा लग रहा है गर्ल्स, जल्दी से बताओ कमेंट में। इधर गाइस बॉयज के लिए मैं Doraemon की एक प्रोजेक्टर वॉच लेके आया हूँ। देखो यहाँ पर आप टाइम देख सकते हो, यहाँ पर Doraemon का फेस है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, और यहाँ पर एक बटन है, इसको दबाओगे तो इसके अंदर से प्रोजेक्टर इमेजेस निकलती हैं। सबसे पहले इसकी बैटरी को एक्टिवेट कर लेते हैं। देखो अब ये बटन दबाओगे ना आप तो इसके अंदर से प्रोजेक्टर इमेजेस निकलेंगी। देखो Doraemon की पिक्चर्स देख पाओगे। मैं रूम में लाइट ऑफ करके आपको Doraemon की सारी पिक्चर्स दिखाता हूँ। रूम में हमने लाइट ऑफ कर दिया, मैं बटन दबाता हूँ, ये देखो Doraemon की पिक्चर आ रही है। मैं जितनी बार ये बटन दबाऊंगा, वॉच का बटन, अलग अलग पिक्चर आप देख पाओगे। यहां पर देखो, यहां पर कौन है, शिजुका। देखो, और मैं वॉच को जितना पास लेके जाऊंगा ना इमेज छोटी हो जाएगी, वॉच को जितना दूर लेके जाऊंगा इमेज उतनी बड़ी हो जाएगी। ये देखो शिजुका की इमेज आ रही है और जितनी बार मैं बटन दबाऊंगा आपको हर बार अलग अलग पिक्चर देखने के लिए मिलेगी। और इसके अंदर ना टोटल आप 25 पिक्चर्स आप एक साथ देख सकते हो। कितनी बढ़िया है ना गाइस Doraemon की ये वॉच, काफी ज्यादा शानदार है। तो कैसी लगी Doraemon की वॉच कमेंट में बताओ जल्दी से। जहां पर गाइस हमारे पास डोरे एक यूनिकॉर्न का बहुत ही प्यारा कीचेन वाला एक मिरर है। देखो इसको ना आप कहीं पर भी स्कूल बैग, कॉलेज बैग, घर की चाबी, स्कूल घर, बाइक, स्कूटी की, कार की चाबी में लगा सकते हो। और जब भी आप चाहो, यहाँ पर देखो यूनिकॉर्न है, यहाँ पर भी यूनिकॉर्न है, जब भी चाहो आप अपना फेस वगैरह देख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर दो दो मिरर मिलते हैं, एक इधर एक इधर, और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के मिरर हैं गाइस ये। और इधर गाइस हमारे पास देखो, हमारे पास है बहुत बढ़िया Doraemon की फैमिली। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, आपको बहुत अच्छी लगेगी। ये देखो Doraemon फैमिली के टॉय है हमारे पास। हमारे पास है सबसे पहले जियान, यहाँ पर है सुनियो, यहाँ पर है गाइस डोरामी। डोरामी को बहुत कम देखा होगा आप लोगों ने। यहाँ पर गाइस हमारे पास है शिजुका, और देखो हमारे पास यहाँ पर है नोबिता, और हमारे पास है यहाँ पर Doraemon. ये देखो हो गई ना पूरी की पूरी फैमिली कंप्लीट Doraemon की। कितनी प्यारी लग रही है ना। और मुझे लगता है आपने पहली बार ये Doraemon के छोटे छोटे फिगर देखे होंगे, मुझे पता है ना आपने, अगर आप पहली बार देख रहे हो और अगर आपको ये अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट में जरूर बताना मुझे। और यहाँ पर गाइस हमारे पास एक यूनिकॉर्न का इरेजर है। देखो कितना सॉफ्ट है, कितना मुलायम इरेजर है। इसको आप मजे से यूज करोगे तो भी ये बहुत लंबे समय तक चलेगा, कभी खत्म भी नहीं होगा। इधर गाइस हमारे पास देखो Doraemon का एक बहुत ही प्यारा योयो है, ये इसको घुमाने में बहुत मजा आता है। इधर हमारे पास Doraemon यूनिकॉर्न का एक कीचेन है, देखो कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना प्यारा है। यहाँ पर यूनिकॉर्न लिखा हुआ है और देखो यहाँ पर कितना क्यूट यूनिकॉर्न है। और इसको आप ना कहीं पर भी लगा सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था चाबियों में जितनी भी आपकी घर की चाबियां हैं, बाइक स्कूटी की चाबी होती है, वहां लगा सकते हो। और यहाँ पर देखो एक हमारे पास Doraemon का स्कूटर है, इसकी गर्दन को आप दबा के छोड़ोगे तो ये बहुत तेज भागता है देखो। और इसकी गर्दन को जितनी बार आप दबाओगे ना इसकी स्पीड उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। देखो कितना तेज भागता है ना गाइस ये डोरेमोन का स्कूटर। इधर गाइस हमारे पास यूनिकॉर्न का वाटर गेम है, इसके अंदर देखो कितना सारा पानी भरा हुआ है और ये खाली नहीं कर सकते हो आप, ये पहले से ही ऐसा आता है, ट्रांसपेरेंट वाटर गेम इसका नाम है। यहाँ पर बटन दबाओगे, यहाँ पर दो हुक है, इनके अंदर आपको इन रिंग्स को पिनाना होता है। देखो ये रिंग्स हवा में उड़ रही है ना पानी के अंदर, जैसे हमने यहाँ पर एक हुक के अंदर दो रिंग पिना दी है, वैसे ही आपको हुक्स, यहाँ पर दो हुक है, एक इधर एक इधर, इनके अंदर रिंग्स को पहनाना होता है। और इधर गाइस हमारे पास डोरेमोन का एक बहुत ही प्यारा देखो वॉच है, वॉच में आप यहाँ पर टाइम देख सकते हो और ये बटन दबा के इसके अंदर लाइट और म्यूजिक एंजॉय कर सकते हो। देखो कितनी प्यारी लाइट म्यूजिक आती है ना इसके अंदर। यहाँ पर इसका स्पीकर है, देखो कितनी अच्छी कलरफुल लाइट्स है ना इसके अंदर, देखो वाह कमाल की लाइट्स है, काफी कमाल की वॉच है। इधर हमारे पास यूनिकॉर्न की एक बहुत प्यारी डायरी है, देखो इसको ओपन करोगे यहाँ से स्ट्रैप हट जाता है, फिर आप यहाँ से पकड़ोगे ना ये गिरेगी भी नहीं, और यहाँ से ऐसे करके आप ओपन करके इसके अंदर कुछ भी लिख सकते हो जो भी आप लिखना चाहते हो। कितनी प्यारी है ना गाइस डायरी यूनिकॉर्न की, बहुत ही जबरदस्त है। इधर यूनिकॉर्न का एक कीचेन है, पूरा रबर का है गाइस ये। और यहाँ पर हमारे पास डोरेमोन का एक स्पिनर है जिसको आप घुमा सकते हो। देखो हम घुमाते हैं, इसमें लाइट और म्यूजिक आता है। ये देखो कितना बढ़िया घूम रहा है ना गाइस डोरेमोन का हमारा स्पिनर। और लास्ट में गाइस हमारे पास देखो क्या है, हमारे पास है डोरेमोन का एक बहुत ही प्यारा मग। ये देखो यहाँ पर डोरेमोन है, यहाँ पर डोरेमोन है, यहाँ पर भी डोरेमोन है। इस कप को आप ऐसे पकड़ के यूज कर सकते हो और इसके अंदर ना आप चाय कॉफी पानी कुछ भी पी सकते हो, बहुत ही आराम से। स्टील का है पूरा अंदर से, और बाद में इसको कैप लगा के रख सकते हो। कितना प्यारा है ना गाइस डोरेमोन का कप। सो गाइस कैसा लगा आपको वीडियो जल्दी से कमेंट में बताओ, और कमेंट में ये भी बताओ जाए गाइस जल्दी से कि आज के वीडियो में हमारा डोरेमोन विनर है या फिर यूनिकॉर्न विनर है। ये बात ना आप लोग जल्दी से कमेंट में बता दो गाइस, मैं वेट कर रहा हूं, मैं पढ़ रहा हूं आप सबके कमेंट्स। और ना कमेंट में अपना नाम और अपनी सिटी का नाम भी बताना, और साथ ही साथ वीडियो को शेयर कर देना व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे दोस्तों दोस्तों का, ताकि वो लोग भी वीडियो देख के एंजॉय कर सके। और चैनल पे अगर आप नए हैं और पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल के आइकन को दबा लेना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। बाय बाय दोस्तों।